नमस्कार दोस्तों, ये जो टॉपिक है आज का, ये है taxation assistant के एग्जाम में पार्ट बी की यूनिट 2 partnership accounts या साझेदारी लेखे के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। <clears throat> कुछ क्वेश्चंस हमने आपके लिए लेके आए हैं। उद्देश्य ये है कि आप इस बात को समझ सकें कि एक्चुअल एग्जाम में किस नेचर के क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाएंगे। ठीक है, तो कुछ क्वेश्चंस हैं, आपको कहाँ से प्रश्न आ सकते हैं वो भी मैं बताने की कोशिश करूंगा। यहाँ पर सरल से थोड़े से टफ की ओर बढ़ेंगे। तो पहला सामने प्रश्न आपको दिख रहा है, साझेदारी संलेख के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? पहला, साझेदारी किसी व्यवसाय के लिए दो या दो से अधिक लोगों के बीच एक औपचारिक समझौता है, ये बिल्कुल सही है। <clears throat> साझेदारी संलेख लिखित या मौखिक रूप से हो सकता है, ये भी सही है। साझेदारी संलेख का पंजीकरण आवश्यक है, ये गलत है। और साझेदारी संलेख साझेदारों के अधिकार और कर्तव्य को निश्चित करता है, ये सही है। एक्चुअल देखिए, बहुत सिंपल सी वे है। दो लोग हैं और उनका मन है कोई व्यवसाय करने का। अब व्यवसाय करने के लिए उन्होंने बैठे बैठे चाय पीते पीते एक बात करी कि यार अपन सोचते हैं कि क्यों ना अपन मिलकर एक जो है वो व्यापार शुरू करें। तो वो जो बात कर रहे हैं उन्होंने कहा अच्छा तुम्हारी हिस्सेदारी के लिए 50-50 हिस्सेदारी होगी, अपन ऐसे लगाएंगे, इतने दिन तुम काम करोगे। ये उनके बीच एक ओरल यानी मौखिक एग्रीमेंट हो गया। ठीक है, ये मौखिक हो गया। तो मौखिक भी हुआ तो वो एक प्रकार से पार्टनरशिप हो गई। पार्टनरशिप के लिए जरूरी नहीं कि पार्टनरशिप जो है वो या साझेदारी जो है वो लिखित ही हो, ये आप हमेशा ध्यान रखिएगा। लेकिन उनको लगा कि नहीं यार, आज हम यहाँ जो चर्चा कर रहे हैं ये कल को हम में से अगर कोई पलट गया कि यार तुमने जो बात कही वो गलत है, या तुमने ऐसा नहीं कहा था, तुमने कहा था 60-40 का रेशियो होगा, तुमने कहा था तुम 5 दिन काम करोगे, ये उनके बीच अगर कहा जाए कि कोई उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, उनकी ड्यूटीज हैं, उनमें अगर कहा जाए कुछ बदलाव हो जाए तो क्या करोगे। इसीलिए वो क्या करते हैं, उसको लिखित कर लेते हैं। और जब लिखित होता है तो उसको हम बोल देते हैं पार्टनरशिप डीड। ये ध्यान रखना, डीड लिखित होती है, पार्टनरशिप के लिए जरूरी नहीं। तो डीड लिखित होगी और उसको चाहो आपने लिख लिया, जैसे दो लोग बैठे, जैसे पहले के जमाने में होता था वैसे ही दो लोग बैठे और दोनों ने बैठकर जो है वो एक कागज के ऊपर, आप सादे कागज के ऊपर लिख सकते हो, कोई ऐसा वो नहीं है, और लिख के दोनों ने अपने अपने सिग्नेचर कर लिए, जैसे वसीयतनामा बनता है ना वैसे। ये हो गई पार्टनरशिप डीड। अब अगर मान के चलिए हमारा मन कर रहा है तो हम इस पार्टनरशिप डीड को रजिस्टर्ड करा सकते हैं। ठीक है, यानी पार्टनरशिप एक्ट 1932 के प्रावधानों का प्रयोग करते हुए मध्य प्रदेश सोसाइटी एक्ट 1973 के प्रावधानों के तहत हमारे ऊपर है। अगर हम रजिस्टर्ड कराएं तो, रजिस्टर्ड कराएंगे तो कानूनी रूप से ये मान्य हो जाएगी। अभी आपने कायदे सादे कागज पे लिखी या मौखिक रूप से पार्टनरशिप डीड करी है तो वो मौखिक रूप से तो डीड नहीं कहलाएगी, मौखिक रूप से तो पार्टनरशिप कहलाएगी, लिखित हो गई तो डीड हो गई। और आपने अगर मान के चलिए उसको सादे कागज पे लिखा है तो ये कानूनी रूप से मान्य नहीं, न्यायालय इसको, मैं आप इसको चुनौती नहीं दे सकते। तो कोई व्यक्ति के खिलाफ अगर आपको केस दायर करना है, अपने ही पार्टनर के खिलाफ केस करना है कि भाई अपना शेयर जो था 50% और तुम पलट गए अपनी बात से, ये तभी संभव होगा कि वो रजिस्टर्ड हो, तब न्यायालय उसको जो है वो अगर कहा जाए मानेगा, अदरवाइज नहीं मानेगा। ये ध्यान रखिएगा यहाँ। और जितनी भी हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि साझेदारी के अंदर एक सबसे बड़ी जो समस्या होती है कि उसमें जो लाइबिलिटीज होती हैं वो दोनों साझेदारों की अगर वो बालिग हैं तो असीमित होंगी। हमेशा ध्यान रखना, हमेशा पार्टनरशिप के जो अगर कहा जाए कि जो मतलब ये कंपनी और अन्य चीजों से जो है अगर कहा जाए एक बड़ी जो है वो समस्या होती है कि पार्टनरशिप में लाइबिलिटी जो हमेशा होगा अनलिमिटेड लाइबिलिटीज होती है। तो जहां अनलिमिटेड लाइबिलिटीज आ गई तो अगर आपने उस डीड को रजिस्टर्ड नहीं कराया तो न्यायालय में आपको दिक्कत आएगी। यानी आप पूरी कहानी में क्या समझे, दो लोग हैं, आप दो दोस्त हो और दोनों को पार्टनरशिप शुरू करना है, ओरल शुरू करना है तो पार्टनरशिप, लिखित एक कागज पे लिख लिया तो डीड, उसको इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 के तहत, ठीक है, रजिस्टर्ड अगर करा लिए तो वो जो है वो अगर कहा जाए रजिस्टर्ड डीड की जो है वो डेफिनेशन के अंतर्गत जो है वो चली जाएगी। तो बेसिक इतना जो है वो अगर कहा जाए कि आपको याद रखना है कि क्या चीजें रहेंगी, कैसे रहेंगी। यहाँ पर ये पहला क्वेश्चन मुझे लगता है कि आपको समझ पड़ गया होगा कि क्या कहना चाह रहा था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन कहता है मध्य प्रदेश में साझेदारी फर्म रजिस्ट्रेशन की विधि के संबंध में कौन सा असत्य है? भारतीय साझेदारी यानी आपको आप मध्य प्रदेश में रह रहे हो, अब मध्य प्रदेश में जब रह रहे हो तो आपको एक पार्टनरशिप फर्म बनाना है। तो पार्टनरशिप फर्म के लिए आप कैसे पार्टनरशिप फर्म बनाओगे ये भी है। तो पहला कि भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 के तहत फर्म में कम से कम दो बालिग साझेदार होना चाहिए, बिल्कुल जरूरी है कि बालिग साझेदार है तो आप फर्म बना लोगे। दूसरा, फर्म के रजिस्ट्रेशन हेतु आवेदन पत्र मध्य प्रदेश सोसाइटी अधिनियम 1973 के फॉर्म क्रमांक 1 के अनुरूप होना आवश्यक है, ये गलत है। अब ये क्यों गलत है इसको समझने के लिए हम आएंगे, एक मिनट में दिखा रहे हैं आपको क्यों गलत है। तीसरा, आवेदन पत्र पर साझेदारों को अपने हस्ताक्षर प्रमाणीकरण किसी एडवोकेट, वित्त पदाधिकारी या चार्टर्ड अकाउंटेंट है, ठीक है, से करवाना होगा, ये भी सही है, ये भी सही है। और उपयुक्त सभी कथन सही है, ये भी गलत है। यानी टेक्निकली अगर कहा जाए कि ये सभी कथन जो है वो ये मतलब ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, उपयुक्त सभी कथन सत्य है, ये गलत है, यहाँ पर ये मतलब उस हिसाब से तो दो हो गए गड़बड़, ऐसे ही हो जाता है MPPSC में भी कई बार। ओवरऑल कहानी ये है कि ये वाला क्वेश्चन गलत है। अब क्यों गलत है ये समझो।
देखो ऐसा है, बहुत सिंपल सी बात समझे भाई, हमने पार्टनरशिप एक्ट बनाया 1932 में, ये ब्रिटिश इंडिया के दौरान बना था। उद्देश्य ये था कि पार्टनरशिप जो भी डीड बन रही है और जो पार्टनरशिप फर्म्स बन रही है, उन फर्म्स की बुनियादी जानकारी एक सिस्टमेटिक तरीके से हमारे पास हो, जैसे फर्म का नाम, पता, किस उद्देश्य से फर्म बनाई गई है, उसमें जो लाभ विभाजन का अनुपात है वो कैसे जो है वो तय किया जाएगा, साझेदार की भूमिका जो है वो क्या होगी, इन सब उद्देश्यों को लेकर हमने जो है वो अगर कहा जाए ये एक्ट को बनाया था। अब क्या हुआ, एक्ट तो 1932 में बन गया, लेकिन हर राज्य ने अपने तरीके से फर्म्स के लिए काम किए। तो मध्य प्रदेश ने जो काम किया वो यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है कि आप अगर ये अच्छा ये जानकारी कहाँ है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। इस जानकारी के लिए हमको कुछ नहीं, मैं दिखाई देता हूँ आपको एक मिनट रोककर कि कहाँ पर मिलेगी आपको। देखिए मैंने यहाँ पर इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 खोला है, ठीक है, यह इंग्लिश में खुला है, हिंदी में खुला है, एक ही बात है। अब हमें दिख रहा है कि ये जैसे पार्टनरशिप एक्ट है, बाकायदा ये चैप्टर्स में डिवाइड है, इसका भी एक क्वेश्चन है, अभी हम इसके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे। जब इस एक्ट में हम नीचे जाते हैं, जैसे ये एक्ट यहाँ पर, ये हम पहुंचे नीचे जहां ये एक्ट खत्म होगा, है ना, आप ध्यान से देखिएगा क्योंकि हर राज्य के लिए अलग अलग तरीके से इसको जो है वो करना पड़ेगा। तो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है कि जैसे ये जब एक्ट खत्म हुआ, ये 74 नंबर के सेक्शन पे जाके ये खत्म हो रही कहानी, तो अब आपको क्या आ रहा है, वाणिज्य एवं उद्योग विभाग, जिसमें आप नौकरी करोगे, ये ध्यान रखना, ठीक है, टैक्सेशन असिस्टेंट वाणिज्य विभाग का ही जो है वो हिस्सा है, मंत्रालय वल्लभ भवन जो है वो 2001। अब आपको क्या दिख रहा है कि भारतीय भागीदारी, ठीक है, यहाँ पर अगर कहा जाए बेसिक अगर कहा जाए भारतीय भागीदारी मध्य प्रदेश संशोधन अधिनियम 1998 की अनुसूची 1 के तहत, यानी अब इसमें कुछ चीजें जो दिख रही हैं यहाँ पर ही है। हमारे लिए अभी ये कुछ भी काम का नहीं, हमारे लिए है कि हमारे राज्य में फर्म का रजिस्ट्रेशन कैसे होगा। मुझे लगता है नहीं है कि शायद आपने ये टॉपिक इस तरह से पढ़ा होगा। फर्म रजिस्ट्रेशन नियम हमारे यहाँ क्या दिख रहा है कि साझेदारी फर्म के निर्माण के लिए रजिस्ट्रेशन, एक तो भारतीय साझेदारी विधान या इंडियन पार्टनरशिप जो एक्ट 1932 के अधीन फर्म के रजिस्ट्रेशन कराने हेतु आवश्यक है कि फर्म कम से कम 2 बालिग साझेदार हो, ये केस नंबर 1। दूसरा कि जिन्होंने साझेदारी का कार्य करने हेतु अनुबंध लिखा हो। फर्म के रजिस्ट्रेशन हेतु आवेदक मध्य प्रदेश साझेदारी नियम के नियम 3 में बताए फॉर्म क्रमांक 1, यानी अब आपको या तो ये पूछ सकता है कि मध्य प्रदेश साझेदारी नियम कब बने, तो मध्य प्रदेश साझेदारी नियम 1951 का नियम क्रमांक 3 में जो है बताया गया फॉर्म क्रमांक 1 के अनुरूप आपको डॉक्यूमेंट करना, और फिर उसके बाद जो है वो registered of firms and society Madhya Pradesh में 3 रुपए की। अब ये सब हमारे कोई काम का नहीं है, ठीक है, वो हमारे लिए काम का नहीं है। यानी यहाँ पर इस तरह से हम फर्म को रजिस्टर्ड करने की एक प्रक्रिया अपनाएंगे। और नीचे अगर हम जाएं तो ये पूरी मध्य प्रदेश से संबंधित जानकारियां हैं।
पूरी जो भी जानकारियां ये मध्य प्रदेश से संबंधित। तो हमें ये समझ पड़ा कि साझेदारी फर्म के लिए भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 में तो प्रावधान है, लेकिन हमने भी अपने स्तर पर जो है वो उसके लिए नियम बनाए और हमने भी उसके लिए जो है वो अगर कहा जाए अधिनियमों को जो है बनाया, उनके तहत हम जो है वो काम कर रहे हैं। तो ये अभी आपको समझ पड़ गया होगा कि मध्य प्रदेश जो है वो फर्म के रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदन पत्र मध्य प्रदेश सोसाइटी अधिनियम 1973 के तहत नहीं, ठीक है, 51 वाले नियम के तहत। तो ये इसीलिए मैंने लिया। अब अगला है भारतीय जो है वो भागीदारी अधिनियम 1932 के संबंध में कौन सा कथन सही सुमिलित नहीं है, यानी ठीक है। अब यहाँ पर आपको ये मैंने क्यों लिया है, देखो सिंपल सी लॉजिक है, कहीं ना कहीं जो पार्टनरशिप एक्ट है, अगर मतलब फर्म बन रही है तो उसमें पार्टनरशिप एक्ट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो पार्टनरशिप एक्ट को अगर हम नहीं पढ़ पाए तो गड़बड़ हो जाएगी। तो पार्टनरशिप एक्ट बहुत छोटा सा है, आपको स्क्रीन के ऊपर अगर हम ऊपर जाएं यहाँ से हमें दिख रहा है कि इस पार्टनरशिप एक्ट में कोई भी एक्ट होता है, कोई भी एक्ट के अंदर जो पहला वाला जो चैप्टर होता है उसमें उसका संक्षिप्त नाम और परिभाषाएं होती है। उम्मीद करें कि आप परिभाषाएं याद कर लें, नहीं तो आपको दिक्कत होगी, ये ध्यान रखना। दूसरा कि भागीदारी, यानी इंग्लिश में चाहो तो इंग्लिश में, यानी प्रिलिमिनरी में जो है वो शॉर्ट टाइटल और डेफिनेशन, नेचर ऑफ पार्टनरशिप, किस तरह का पार्टनरशिप होगा, ठीक है, यहाँ पर अगर कहा जाए इस तरह से यहाँ पर कुछ चैप्टर है। तो हमने प्रश्न को क्या करा, हमने कहा कि अध्याय 2 भागीदारी की प्रकृति, हमें दिख रहा है यहाँ पर अगर कहा जाए कि चैप्टर 2 में नेचर ऑफ पार्टनरशिप है। अध्याय 3, अध्याय 4 भागीदारों के एक दूसरे के प्रति संबंध, यहाँ पर अगर कहा जाए तो ये चैप्टर 3 में है, भागीदारों के एक दूसरे के प्रति संबंध, भागीदारों के साधारण कर्तव्य क्या होंगे, वो कारोबार का संचालन कैसे करेंगे, फर्म की संपत्ति क्या होगी, ठीक है, यहाँ पर ये सब चैप्टर 3 में, ना कि चैप्टर 4 में। तो आप बहुत सिंपल सा है कि ये केवल इनके आउटलाइन चैप्टरों के नंबर याद रखिए और उनको कोष्टक में क्या करिए, सेक्शन नंबर जरूर याद रखिए। जैसे देखिए ऐसे समझिए, भागीदारी को एक दूसरे के प्रति संबंध 9 से 17। अब सपोज उसने पूछ लिया कि भागीदारों के परस्पर अधिकार एवं दायित्व से संबंधित संबंधों के बारे में प्रावधान किस धारा में, सपोज मान के चलो, वो तो पूछने वाला कुछ भी पूछ सकता है, तो हमारा दिमाग चल रहा है कि हमको पूरा याद नहीं, लेकिन यार 9 से 17 के बीच कोई है तो एक क्वेश्चन हमारा लिंक हो सकता है। तो इस तरह से ये बेसिक है कि हम आसानी से देख सकते हैं कि भागीदारों के एक दूसरे के संबंध जो है वो अगर कहा जाए चैप्टर 3 के अंदर है। दूसरा, मैं आप सबसे यही कहूंगा कि ये पार्टनरशिप एक्ट अगर आप 1932 का पूरा ना पढ़ पाए, हम तो कहते हैं कि पूरा मत पढ़ो, लेकिन इसमें जो परिभाषाएं दी हैं इन परिभाषाओं को अगर आपने नहीं पढ़ा तो जो है वो अगर कहा जाए ये छोटा सा अगर कहा जाए, इसमें कोई ज्यादा जो है वो बड़ा वो नहीं, तो ये परिभाषाओं को जो है वो याद रख लीजिए, क्योंकि जैसे आपसे जो है वो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872, तो अभी आपसे ये पूछ लेगा कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कब बना था। अब वहां दिमाग खराब हो गया कि क्या कहना चाह रहा मैं, क्या बताऊं इसमें कि कब बना था, क्योंकि वो तो अपन ने पढ़ा ही नहीं। तब यहाँ देखा तो अपने को याद आया कि अच्छा वो जो है वो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की बात कर रहा है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो है वो अगर कहा जाए 1872 का है। तो भारतीय संविदा, जब हम दो लोग कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, संविदा करते हैं, तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 के प्रावधानों के तहत है। ऐसे बस इसको जो है वो हमको जो है वो याद रखना, ठीक है। अगले के ऊपर आ जाते हैं। <clears throat> साझेदारी की प्रकृति में निम्न में से किसका होना आवश्यक है? आपको पार्टनरशिप करना है, मतलब दो लोग, जो मैंने शुरू में एक पहला केस बताया कि दो लोग चाय पी रहे हैं और उन्होंने दिमाग लगाया कि यार अपन कोई काम शुरू करें। दिमाग में क्या आया सबसे पहले? क्या एसेट आई कि हमारे पास कितना पैसा होगा, क्या बेनिफिट आया कि हम कितना लाभ कमाएंगे, क्या समझ पड़ा कि हमारा जो है वो अगर कहा जाए कि किस संपत्ति पे हमारे दोनों के राइट होंगे? नहीं। दिमाग में सबसे पहले क्या आया? बिजनेस। तो साझेदारी की प्रकृति के ऊपर जब बात की जाती है तो सबसे मेन जो साझेदारी के अंदर चीज है जिसके बिना साझेदारी शुरू ही नहीं हो सकती, वो जो है वो अगर कहा जाए है आपका व्यवसाय। व्यवसाय ही साझेदारी का आधार होता है, बाकी चीजें तो जो है वो बात की बात है, ठीक है। कितने मतलब अगर कहा जाए मतलब फिर विशेषताओं में तो जाओगे तो व्यक्तियों की संख्या भी आएगी, व्यापार कैसे चलेगा ये भी आएगा, दायित्व जैसे मैंने कहा कि जो है अनलिमिटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी आना है, असीमित दायित्व, प्रबंधन क्या होगा, कौन प्रबंधन करेगा, ये सब कुछ तो होगा, लेकिन उसका मूल आधार क्या है, किसके ऊपर टिका हुआ है, वो टिका हुआ है व्यवसाय के ऊपर। तो कोई भी साझेदारी, चाहे वो ओरल हो, ठीक है, चाहे वो लिखित हो यानी डीड के फॉर्म में हो, चाहे वो रजिस्टर्ड हो जिसे न्यायालय में चैलेंज किया जा सके, सब में व्यवसाय शब्द होना बहुत जरूरी। व्यवसाय नहीं होगा तो साझेदारी की कोई कहानी जो है वो आएगी नहीं। <clears throat> अगला भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय भागीदारी अधिनियम, ठीक है, की धारा 44 के तहत निम्न में से किस स्थिति में न्यायालय द्वारा फर्म का विघटन नहीं किया जा सकता? यानी फर्म का जब हम विघटन करेंगे तो किस किस कंडीशन में फर्म का विघटन कर सकते हैं और किस कंडीशन में जो है वो नहीं कर सकते। जैसे पहला आपको जो है वो दिख रहा है कि यदि कोई भागीदार विकृत चित्त हो जाए, ये मैं आपको दिखाऊंगा अभी, ये एनसीईआरटी में भी है और कहीं भी आप अगर एक्ट पढ़ेंगे उस एक्ट के अंदर भी है। कोई भागीदार अगर विकृत चित्त का है, विकृत चित्त का मतलब हो गया अनसाउंड माइंड, वो मतलब डिसीजन ले ही नहीं सकता, उसको अपन जो है वो अनसाउंड माइंड। देखो दिवालिया होना और विकृत चित्त होना दोनों अलग अलग चीजें, ठीक है। इंसॉल्वेंट एक अलग चीज होती है और विकृत चित्त अलग चीज होती है। विकृत का मतलब ही है कि वो मतलब अगर कहा जाए डिसीजन नहीं ले सकता, अनसाउंड है वो, ठीक है। इस स्थिति में भागीदार जो है अगर कहा जाए कि भैया ये डिसीजन नहीं ले पा रहा है, अब क्या करें, इसके जो है वो राइट्स का क्या हो, तो फर्म का विघटन जो है वो न्यायालय कर सकता है। दूसरा कि जो है अगर कहा है कि कोई भागीदार जो वाद लाने वाले भागीदार से भिन्न हो, ऐसे आचरण का दोषी हो जो कारोबार पर प्रतिकूल प्रभाव डालती है, कि मतलब मान के चलिए फर्म के पार्टनर में कोई ऐसा पार्टनर है जिसके ऊपर कोई एलिगेशन, कोई केस या कोई ऐसी उसके साथ जो है वो चीज जुड़ी हुई है जिससे फर्म का कारोबार प्रतिकूल यानी उसके अगेंस्ट डिसीजन जा रहे हैं और लोगों को लग रहा हो कि इसके कारण जो है वो फर्म चला नहीं पाएंगे, तब भी न्यायालय जो है अगर कहा जाए फर्म का विघटन कर सकते हैं। तीसरा तो सबसे कॉमन है कि भाई आपने कानून बनाए हैं कुछ और आप कानून का बार बार अगर कहा जाए उल्लंघन कर रहे हो। आपने एक फर्म बनाई थी, उद्देश्य था कि हम जो है अगर कहा जाए प्लास्टिक बैग बनाएंगे, बहुत ध्यान समझना। अब सरकार ने कह दी कि आप जो है वो 50 माइक्रोन से नीचे का प्लास्टिक जो है वो कम का नहीं बेच सकते। अब आप बार बार जो है वो 40 माइक्रोन की, 30 माइक्रोन की प्लास्टिक की पन्नियां बेच रहे हैं, सिंपल सी लॉजिक, और पकड़ा रहे हैं, ठीक है। तो टेक्निकली अगर कहा जाए कि भागीदार में कोई करार जो है अगर कहा जाए या तो उनके बीच का कोई एग्रीमेंट, सरकार के किसी नियम का, कानून का कोई उल्लंघन बार बार कर रहा है, तब भी जो है वो अगर कहा जाए कि न्यायालय उसका विघटन कर सकता है। लेकिन अगर किसी साझेदार की मृत्यु हो जाए तो उसमें न्यायालय के हस्तक्षेप की जरूरत नहीं है। ये आप याद रखिएगा कि आपने सोचा कि साझेदार की मृत्यु हुई तो क्या न्यायालय का हस्तक्षेप होगा, नहीं। इसको सिंपल वे में समझते हैं एनसीईआरटी की एक बुक से, ठीक है, बेसिक। तो मैं एनसीईआरटी की बुक से समझाने की कोशिश करता हूं जिससे आपको क्लियर हो। देखिए, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि भारतीय भागीदारी अधिनियम ये 44 आपको याद रखना है क्योंकि इसमें कोर्ट का हस्तक्षेप है। तो ये लिखा हुआ है डिसोल्यूशन बाय the court, यानी आप चाहें तो खुद भी इसको अगर पढ़ना चाहें तो इंडियन जो है अगर कहा जाए पार्टनरशिप एक्ट को पढ़िए, उसमें आपको सेक्शन 44 में ये कारण है जिनके आधार पर जो है वो आप न्यायालय से जो है वो अगर कहा जाए फर्म को डिसॉल्व करा सकते हैं न्यायालय के हस्तक्षेप से। अब ये तो बेसिक हो गई, यहाँ दिख रहा है जैसे लिखा कि कोई भागीदार विकृत चित्त का हो, ठीक है, या जो मैंने इसी में से क्वेश्चन को बनाया, मैंने कहीं और से जो है वो क्वेश्चन को नहीं बनाया। अब दूसरा मैं यहाँ चला गया एनसीईआरटी साझेदारी फर्म का विघटन, ठीक है, हिंदी में और इंग्लिश में दोनों मैंने खोल लिया, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म। अगर मैं एनसीईआरटी की बुक पे जाऊं तो इसमें लिखा है कि साझेदार का विघटन के कई प्रकार हो सकते हैं, ठीक है। यहां पर अगर कहा जाए विघटन की आवश्यकता क्यों है, पहला है विघटन की आवश्यकता यह है, सीधी सी बात है, मतलब अभी हम कोर्ट के विघटन की बात नहीं कर रहे, आपको डिसॉल्व करना है, ठीक है, पार्टनरशिप को जो है अगर कहा जाए आपको विघटित करना है यहाँ पर, तो क्यों करना है ये भी हो ना, मतलब पहले से हमारे बीच जो लाभ विभाजन अनुपात था कि भाई हम जो पैसा कमाएंगे उसमें किसकी कितनी हिस्सेदारी होगी। जैसे मान के चलिए अभी अपन ने क्या देखा था कि भाई चार पार्टनर बैठ गए, चाय पीते पीते उन्होंने डिसीजन ले लिया कि यार 25-25% की हिस्सेदारी होगी। बाद में लगा कि यार एक पार्टनर ज्यादा काम कर रहा है, तो वो जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है उसका कहना है कि यार 50% मेरा होना चाहिए, यानी 1/2 मेरा, और जो है अगर कहा जाए 1/4 1/4 तुम दोनों का, मतलब एक आधा मेरा और आधे में से एक चौथाई एक चौथाई, मतलब आधे में से दो हिस्से तुम्हारे।
तो टेक्निकली यहां पर यह बात निकल कर आएगी कि अगर मान के चलिए उनको प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बदलना हो तो कर सकते हैं। दूसरा कि भाई अभी 4 लोगों ने बनाई थी, एक और आ गया, अरे यार मेरे को भी शामिल कर लो यार, मैं भी पैसा लगा दूंगा। उन्होंने कहा ठीक है, एडमिशन ऑफ न्यू पार्टनर, यानी हमको अगर नया आदमी को लाना है, 4 आदमी बना रहे थे, काम कर रहे थे, 5वां एक को जो है वो कहा कि नहीं यार अभी मेरे को जो है वो अगर कहा जाए इससे थोड़ा बाहर होना है, यानी रिटायर होना, अभी यार मैं मेरी उम्र हो गई, मैं नहीं कर रहा काम, रिटायर होना है। अचानक किसी एक पार्टनर की डेथ हो जाए, यानी अब हमें यहाँ दिख रहा है कि हम लाभ विभाजन अनुपात, नए साझेदार को लाना चाह रहे हैं, कोई साझेदार रिटायर होना चाह रहा है, किसी की डेथ हो गई, कोई इंसॉल्वेंट हो गया, ठीक है, अगर कहा जाए इन सब कारणों से, ये जो 7 कारण लिखे, इन ग्राउंड्स पर हम फर्म का विघटन कर सकते हैं। अब फर्म के विघटन में किन स्थितियों में जो है अगर कहा जाए जो है वो अनिवार्य विघटन होगा। अनिवार्य का मतलब यहां पर यह है, जैसे अगर कहा जाए कि भैया आप करना ही है विघटन, अनिवार्य कब होगा? मान के चलिए आपका जो आप काम कर रहे थे वही गैर कानूनी, आपको बाद में पता चला कि हम तो साला चरस हीरोइन बेच रहे हैं, ठीक है, और किसी ने हमसे कहा कि हम तो ड्रग्स बना रहे हैं, लेकिन टेक्निकली हम जो है वो काम कर रहे थे गैर कानूनी कर रहे थे। तो यहां पर अनिवार्य विघटन तो जैसे होगा कि भाई मतलब सब साझेदार दिवालिया हो गए, एक बच गया, अब वो एक तो चला नहीं सकता, कम से कम दो जो है वो बालिग लोग चाहिए, ठीक है। तो जो है वो अगर कहा जाए उस स्थिति में जो है वो आप इसको अनिवार्य डिसॉल्व करो, गैर कानूनी हो तो करो। इन स्थितियों में हमारा प्रश्न था, यानी ये आप अपने स्तर पर एनसीईआरटी से पढ़ सकते हो, ये अलग अलग पैटर्न्स हैं, मतलब आप समझौते के द्वारा कर सकते हो, अनिवार्य विघटन कर सकते हो, अनिश्चितता के आधार पर कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर न्यायालय के द्वारा, अब न्यायालय का जब कोई साझेदार मानसिक संतुलन खो दे, ठीक है, यानी अनसाउंड माइंड हो गया, सरल भाषा में कहे तो पागल ही हो गया कहा जाए, मानसिक संतुलन खो देना। दूसरा कि जब कोई साझेदार स्थायी रूप से साझेदार के कर्तव्यों के पालन करने में असक्षम, मतलब जो उसकी ड्यूटीज थी वो नहीं निभा पा रहा, तब जो है वो अगर कहा जाए हम न्यायालय के माध्यम से इसका विघटन कर सकते हैं। तीसरा कि जब कोई साझेदार कुप्रबंध का दोषी हो, मतलब वो ऐसा मैनेजमेंट कर रहा हो, जैसे वो आपको याद होगा ब्रिटिश इंडिया के दौरान डलहौजी को अवध को डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में लाना था, उसने कुप्रबंध का आरोप लगाया, तुम्हारा मैनेजमेंट ठीक नहीं, आओ हमारे पास, हम तुमको तुम्हारा शासन चलाएंगे। वो पहली ऐसी जो अगर कहा जाए कि मतलब जैसे कहा जाए कि रियासत होगी जो मतलब कुप्रबंध के कारण जो आई थी। तो टेक्निकली अगर कहा जाए कुप्रबंध हो, जब साझेदार जानबूझकर बार बार साझेदारी के नियमों का उल्लंघन कर रहा हो, ठीक है, यहाँ पर जब फर्म का व्यवसाय चलाने से हानि के अतिरिक्त कुछ ना हो, लग रहा हो कि हम जो चला रहे हैं इसमें कोई रिजल्ट नहीं आना, केवल नुकसान नुकसान और नुकसान, ठीक है। और आखिरी में जब न्यायालय को ये लग जाए कि नहीं इस फर्म का विघटन अब जरूरी है, इसकी जरूरत नहीं है, ये कानून के खिलाफ जा रही है, या इसके अंदर मिसमैनेजमेंट है, ये जो अगर कहा जाए सोसाइटी के रूल्स हैं उनके खिलाफ है, जैसे मान के चलो कोई फर्म ऐसा काम कर रही है जो एनवायरनमेंट के अगेंस्ट है, उन्होंने कहा नहीं साहब हम इसको विघटित ही करना पड़ेगा। तो ये हमें दिख रहा है कि डिसोल्यूशन ऑफ फर्म्स के कई पैटर्न हो सकते हैं। डिसोल्यूशन बाय कोर्ट, ठीक है, when a partner become insane, मतलब वो जो है वो मतलब हो जाए, जो है वो मतलब पागल ही हो जाए, या बाकी जो आपने देखा होगा when a partner guilt जो है वो अगर कहा जाए मिसकंडक्ट, when a partner जो है अगर कहा जाए, ये इन सब कारणों से न्यायालय इसको कर सकता है। तो हमें क्या समझ पड़ा कि हम चाहें तो साझेदारी, बहुत सरल शब्दों में क्या समझे कि साझेदारी फर्म को समझौते के द्वारा, समझौता, सब बैठ गए आपस में समझौता कर लिया, उसकी शर्तें तय कर ली और उससे साझेदारी फर्म का जो है अगर कहा जाए डिसोल्यूशन कर दिया, तो समझौते के द्वारा भी हम कर सकते हैं। यहाँ पर अगर कहा जाए डिसोल्यूशन बाय एग्रीमेंट, हमें लग रहा है कि नहीं भैया अब हमारा व्यवसाय जो है वो पूरी तरीके से गैरकानूनी है, इस स्थिति में हम कंपलसरी डिसोल्यूशन की ओर जो है वो बढ़ सकते हैं। कंपलसरी जो है अगर कहा जाए ये मतलब या जो है अगर कहा जाए कंपलसरी डिसोल्यूशन एक केस में और होता है, ये यहाँ वो ये होता है कि मान के चलिए आपने पार्टनरशिप डीड बनाई और उस डीड में ये प्रोविजन करा कि भाई हम 6 महीने ही करेंगे ये व्यवसाय और 6 महीने के बाद नहीं करेंगे, तब 6 महीने के बाद आपको कंपलसरी डिसोल्यूशन करना पड़ेगा, ठीक है। या व्यवसाय को गैरकानूनी मान लिया हो कि भाई ये जो काम आप कर रहे हो ये technically when a business firm become illegal, मैंने जैसे बोले ना कि आप जो है वो 30 माइक्रोन की पॉलिथीन बना रहे हो और सरकार ने कहा कि ये तो प्रतिबंधित है, कैसे बना रहे हो, तो फिर जो है वो इनलीगल होगी। इस तरह से हम कई जो है वो अगर कहा जाए प्रकार से साझेदारी फर्म का विघटन कर सकते हैं और ये सब प्रकारों का उल्लेख भारतीय जो है अगर कहा जाए ये इंडियन पार्टनरशिप एक्ट में है। जैसे अगर आप धीरे धीरे जाएं तो ऊपर से आएगा फर्म का विघटन पहला, ठीक है, करार द्वारा विघटन, जो हम में तुम में करार था कि तुम्हें याद हो कि ना याद हो, वो गाना जो है ना वही करार वाला, ठीक है। इसी क्रम में हम नीचे जाएं तो आकस्मिकताओं के कारण जो है अगर कहा जाए विघटन 42 के तहत, इच्छाधीन भागीदारी सूचना द्वारा विघटन, सूचना देकर एक दूसरे को जो है अगर कहा जाए जो है, न्यायालय द्वारा विघटन, सबसे ज्यादा न्यायालय द्वारा ही विघटन जो है वो आएगा, ये ध्यान रखिएगा। इस तरह से आपको प्रश्न समझ पड़ गया होगा कि किसी साझेदार की मृत्यु होने पर, सी इसमें मृत्यु शब्द से ही अधूरा हो गया, ठीक है, मृत्यु होने से न्यायालय विघटित नहीं कराएगा, ये एक बहुत कॉमन सी बात है, आप याद रखिएगा कि साझेदार की मृत्यु होने पर आप कहोगे मैं न्यायालय नहीं, वो अनिश्चितता की स्थिति में विघटन, ये ध्यान रखिएगा। कोई पूछेगा साझेदार की मृत्यु, उसका दिवालिया हो जाना, ये किस तरह के विघटन है, तो on the happiness of the certain जो है अगर कहा जाए कंटीजेनियस जो है सिचुएशंस, जस्ट लाइक अगर कहा जाए डेथ हो जाए या कुछ जो है अगर कहा जाए इंसॉल्वेंट हो जाए, उस स्थिति में। तो मुझे लगता है ये बात आपको क्लियर हो गई होगी, समझ में आ गई होगी। नहीं तो स्क्रीन रोककर आप ये जो मैंने अभी आपको दिखाया है ये आप नोट कर लें यहाँ से। ये हिंदी में लिखे हुए हैं 1 2 3 4, आप खुद एनसीईआरटी की बुक से लिख सकते हैं, ये इंग्लिश में लिखे हुए यहाँ पर, ठीक है। तो ये मतलब क्वेश्चन में से कुछ ना कुछ क्वेश्चन जो है वो हमारे बनने की संभावना है, मतलब क्या बनेगा यहाँ पर वो देखने वाली बात है, ठीक है। चलिए अगले के ऊपर आ जाते हैं। यहाँ पर अगला है, किसी साझेदारी फर्म के विघटन होने पर हानियों के व्यवहार को प्रथमतः किसे प्रयोग में लाए। मतलब अभी सीधी सी बात है कि अब फर्म का विघटन हो गया, अब फर्म का विघटन हो गया तो जो नुकसान है, ठीक है, यानी जो नुकसान हो रहा है उसकी पूर्ति जो है वो अगर कहा जाए कैसे करोगे, क्या तरीका अपनाओ। तो सबसे पहले तो जो है वो अगर कहा जाए पहला तरीका तो यही होता है कि जो हमारे पास प्रॉफिट्स थे उन प्रॉफिट से हम जो है वो अगर कहा जाए उसकी पूर्ति करें। पहला तरीका तो यही होता हमेशा। ये आप ऐसा याद रखिएगा कि कोई पूछेगा कि भाई कैसे आप जो है वो अगर कहा जाए वो जो नुकसान है उसकी पूर्ति के लिए क्या क्या जो है वो अगर कहा जाए तरीका अपनाओगे, कोई ना कोई तो तरीका आपको जो है वो अपनाना पड़ेगा। तो आप कहोगे भाई हम अपने प्रॉफिट से जो है वो देंगे, लेकिन जो प्रॉफिट बच रहा था, सपोज मान के चलिए आपकी लाइबिलिटीज आ गई 1000 रुपये, प्रॉफिट है आपका 200 रुपये। अब खाली जो है वो अगर कहा जाए प्रॉफिट से काम नहीं चल रहा, तब जो है वो अगर कहा जाए साझेदारों की पूंजी, साझेदारों की परिसंपत्तियों, उसके बाद की स्थिति में ये सब चीजें आती, यानी एक के बाद एक क्रमगत तरीके से अगर कहा जाए ये चीजें आएंगी, आप ये याद रखिएगा। तो पहले जो फर्स्ट सिचुएशन है उसके अंदर ये कभी भी जो है वो नहीं आएंगी, ये उसके बाद की सिचुएशंस में आएंगी। जैसे यहाँ आप नीचे जाओगे <clears throat> यहाँ पर, तो यहाँ लिखा हुआ है सबसे पहले आप क्या करोगे, प्रथम लाभ से करोगे। अब लाभ से भी नहीं निकला, लाभ से देना 1000 रुपये, लाभ था जो है वो 500 रुपये, तो साझेदारों की फिर पूंजी से करोगे, तो पूंजी से भी जो है वो अगर कहा जाए नहीं निकला, मतलब साझेदारों ने जो है वो वहां पर पूंजी लगा रखी थी, ठीक है, जैसे मान के चलो चार साझेदार थे, चार साझेदार की 25-25% पूंजी, ठीक है, तो उन्होंने शेयरिंग कर ली कि इतना, तब जो है वो अगर कहा जाए यानी जो पूंजी उन्होंने लगाई थी उस समय, मतलब सपोज मान के चलो 25-25 रुपए पूंजी लगाई थी, अब पूंजी से बांट दिया लेकिन लाइबिलिटी ज्यादा, तब फिर लाइबिलिटी उनके ऊपर ढोल दी जाती है कि भाई आपका लाभ अनुपात कितना है। तो याद करो अभी हमने केस में क्या देखा था कि चार पार्टनर में से एक पार्टनर ने कहा कि मेरा 50% रहेगा और बाकी तुम दोनों का 25-25% रहेगा, तो वो जो बचा हुआ पैसा होगा उसमें लाभ विभाजन अनुपात का मतलब है कि वो जो 50% वाला था वो आधा देगा और बाकी जो है वो 25-25% देंगे। तो क्लियर हो गया होगा, ठीक है। इस ऐसे केसेस को हमेशा ध्यान रखो, पढ़ाई को सरल भाषा में रखो, इसको अपने ऊपर लो, दो दोस्त बन जाओ, ठीक है, मतलब या चार दोस्त बन जाओ। चार दोस्तों ने जो है वो अगर कहा जाए 4000 रुपए से फर्म शुरू करी बुनियादी रूप से, ठीक है, फर्म ने 2000 रुपए कमाए, लेकिन जब फर्म को बंद कर रहे थे तो उसके ऊपर 4000 रुपए की जो है वो अगर कहा जाए लाइबिलिटीज थी, तो 2000 रुपए वो तो जो है वो अगर कहा जाए गए गए, अगले में से जो है वो अगर कहा जाए जो उन्होंने पैसा शुरू में लगाया था वो पैसा जो है वो लगाया, और उसके बाद फिर रेशियो के हिसाब से उनका जो है वो अगर कहा जाए ये किया। तो हानियों का व्यवहार इस तरह से जो है वो किया जाता है। ये मतलब प्रश्न जो है वो आपसे पूछा जा सकता है, इसमें कोई ना कोई क्वेश्चन जो है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बन सकता है, ये आप याद रखिएगा, मतलब कभी जो है वो आएगा। तो अगला है किसी साझेदारी मध्य प्रदेश सोसाइटी रजिस्ट्रेशन अधिनियम 1973 की धारा 12 के तहत कोई रजिस्ट्रीकृत सोसाइटी का नाम तब्दील करने के लिए, हमको सोसाइटी एक्ट भी देखना है इसमें, तब्दील करने के लिए अपने कितने सदस्यों के द्वारा संकल्प की आवश्यकता है? 1/10, 2/3, 1/2 या 1/4। तो आंसर है 2/3। अब ये है क्या, इसको समझने के लिए हम थोड़ा सा नीचे जाएं। जैसे यहां पर हम कहाँ चले गए, ये देखिएगा ध्यान से, है ना, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये तो नियम हो गया जो अभी मैंने बताया था, मध्य प्रदेश साझेदारी फर्म के रजिस्ट्री नियम 1951, ये जो है वो आपको याद ही रहेगा, इसमें कुछ आपने को याद नहीं करना। अब यहाँ से हम चले गए ये फर्म एंड सोसाइटी की वेबसाइट के ऊपर, ठीक है, ये हम यहाँ पर चले गए फर्म एंड सोसाइटी। तो Madhya Pradesh firm and society की जो ये वेबसाइट है, इसमें बहुत सारी धाराएं हैं। अब आप सोचो कि जो है अगर कहा जाए कि पूरी धाराएं हम याद करें तो संभव नहीं। हम इसमें देखें कि सोसाइटी का नाम तब्दील करना है तो धारा 12, हम यहाँ नीचे चले गए, पूरा पूरा आप याद मत करिएगा, आप खुद परेशान हो जाओगे, कंफ्यूज हो जाओगे। हाँ, लेकिन मैंने आपको ये बोल दिया इंडियन पार्टनरशिप एक्ट और भारतीय जो है वो अगर कहा जाए ये सोसाइटी एक्ट की जो परिभाषाएं हैं वो याद कर लेना कि सोसाइटी का मतलब क्या होगा। यहाँ पर अगर कहा जाए ये जो है वो फर्म एंड सोसाइटी, क्योंकि फर्म एंड सोसाइटी से ही जुड़ा हुआ है, तो यहाँ अगर हम देखें तो ये 12 यहाँ तो लिखा हुआ है कि सोसाइटी का नाम, कोई भी रजिस्ट्री का सोसाइटी धारा 14 के उपबंधनों के जो है वो अधीन रहते हुए अपने नाम की तब्दीली इस प्रयोजन हेतु बुलाए गए साधारण सम्मेलन में अपने सदस्यों की कुल संख्या का कम से कम 2/3 सदस्य से करेगी। ये ध्यान रखिएगा, है ना, दो मतलब 2/3 की जरूरत पड़ेगी। 2/3 के बिना जो है वो अगर कहा जाए कि वो जो है वो मतलब हो नहीं सकता। तो ये एक बुनियादी रूप से हम इसको जो है वो याद रखें। इसमें से कहीं ना कहीं जो है वो कुछ कोई क्वेश्चन जो है वो आपको जो है वो बन सकता है। अब क्या क्वेश्चन बनेगा वो देखने वाली बात है यहाँ पर, ठीक है। चलिए अगले के ऊपर जाते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो अगर कहा जाए कि आपको आ सकता है। मध्य प्रदेश लोक सेवा गारंटी अधिनियम के तहत शामिल की गई सेवाओं में भारतीय भागीदारी अधिनियम 1932 के अधीन फर्म का नाम और पते में तब्दीली के संबंध में सेवा के लिए कितने कार्य दिवस निश्चित किए गए? मोस्ट आईएमपी, ऐसे क्वेश्चंस बहुत आ रहे हैं जब किताब से ऊपर आ रहे हैं। अब ये मेरा अनुभव रहा है कि ऐसे 2-3 क्वेश्चन असिस्टेंट रजिस्ट्रार के एग्जाम में जो है वो पूछे गए थे। तो ये जो है वो प्रश्न है कि इसका आंसर है 30 कार्य दिवस। अब ये 30 कार्य दिवस कहाँ से आया? तो हम पहुंच गए वापस छलांग लगाकर मध्य प्रदेश शासन रजिस्ट्रीकृत फर्म संस्था की मेन धारा वेबसाइट के ऊपर। हमने लोक सेवा गारंटी एक्ट से इसको कनेक्ट कर दिया।
तो हमें दिख रहा है कि मध्य प्रदेश लोक सेवा की प्रदान गारंटी अधिनियम 2010 के तहत कार्यालय रजिस्टर्ड फर्म संस्थान मध्य प्रदेश में निम्नलिखित 10 सेवाएं सम्मिलित की गई। पहला, मध्य प्रदेश सोसाइटी रजिस्ट्रेशन अधिनियम 1973 के प्रावधानों के तहत युवा मंडल, महिला स्वयंसेवी जो भी संस्थाएं हैं अगर कहा जाए, इनसे संबंधित अगर आप जो है अगर कहा जाए कुछ देखना चाहते हो तो 30 जो है 20 कार्य दिवस में आपको सेवा कंप्लीट करना पड़ेगी। तो यहाँ आपको ज्यादातर में आप देखो 20 कार्य दिवस और 30 कार्य दिवस। तो हमें क्या क्या याद रखना, भारतीय भागीदारी अधिनियम 1932 के अधीन फर्म के नाम, कारोबार और मुख्य स्थान में अगर आप परिवर्तन कर रहे हो, यहां पर अगर कहा जाए तो 30 कार्य दिवस में आपको वो काम करना पड़ेगा, यानी ये सेवा प्रदान। और वहां नहीं हो रहा है तो प्रथम जो है वो अपील पदाधिकारी आपके सामने कौन है, डिप्टी रजिस्ट्रार, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और प्रथम अपीली अधिकारी कितने दिन में आपकी समस्या का निराकरण करेगा, 30 दिन में। और वहां से नहीं हो रहा है तो फिर जाओगे द्वितीय अपील अधिकारी के पास, वो कौन है, रजिस्ट्रार। तो एक तो आपको यहां पर ये बात क्लियर हो गई ऑलमोस्ट सबको कि अगर मैं यहाँ इसी वापस जो है वो जाऊं, ध्यान से समझना, बस यही उलझन होती है कि पढ़ाई में अगर हम इन चीजों को जोड़े ना तो गड़बड़ हो जाती है। ये हम चले गए यहाँ पर 66 जो है अगर कहा जाए, ये ध्यान से देखिएगा। अब इसको देखिए, यहाँ पर अभी हम ये जो पढ़ रहे थे, यहाँ हम क्या पढ़ रहे थे कि आपको जो है वो नाम पता 62 नंबर, तो यहाँ पर हमने ये खोला, ये हम पहुंच गए ये 62 नंबर के ऊपर। क्या लिखा हुआ है, इंडियन जो है वो जो पार्टनरशिप एक्ट के तहत भागीदारों के नाम पतों में तब्दीली पर टिप्पणी किया जाना। जब कोई रजिस्ट्रीकृत फर्म का कोई भागीदार अपने नाम या स्थायी पते में कोई परिवर्तन करे, तब फर्म के किसी भागीदार या अभिकर्ता द्वारा रजिस्टर्ड को उस पर परिवर्तन की प्रज्ञापना भेजी जा सकेगी और रजिस्ट्रार उससे उसी प्रकार बरतेगा जैसे 51 के तहत जो है अगर कहा जाए रजिस्टर्ड निकल गया उसे रजिस्ट्रार। तो सेम कहानी है कि आपको बात समझ पड़ गई कि ये धारा भी याद रखना है, हमारे यहाँ डिप्टी रजिस्ट्रार है और फिर उसके बाद है रजिस्ट्रार। सेम अगर मान के चलिए भारतीय भागीदारी अधिनियम 1932 के अधीन फर्म में तब्दीलियां, उसका विघटन आदि करना हो, तब भी आपको कितने दिन में कर, मतलब अगर कहा जाए आपने अप्लाई किया तो कितने दिन में होगी प्रक्रिया, यहाँ पर 30 कार्य दिवस में, इसमें भी वही प्रक्रिया है, ठीक है। भारतीय भागीदारी मतलब जनरली आप देखो कि जो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट के तहत जितने भी प्रोविजंस डले हुए हैं इस वेबसाइट के ऊपर है ना, बाकी क्या है वो तो आप जो वेबसाइट पे लिखा वो तो वही अपने को बात करना पड़ेगी। तो टेक्निकली जो है अगर कहा जाए तो जो है वो इसके अंदर जो आंसर आएगा वो आपका आएगा 30 कार्य दिवस और प्रथम अपीली अधिकारी डिप्टी रजिस्ट्रार, द्वितीय अपीली अधिकारी रजिस्ट्रार। ये मुझे लगता है कि आपको जो है वो याद रखना है इसमें, ठीक है। अब अगले के ऊपर जो है वो एक सेकेंड, एक मिनट, ये आपको 30 कार्य दिवस जो है वो समझ पड़ गया होगा यहाँ पर। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन जो है वो क्या कहता है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, ध्यान से समझिए, ये क्वेश्चन मेरी खुद के अप्रोच का नहीं है, ये क्वेश्चन मैंने एनसीईआरटी की बुक से जस के तस उठाया। मैंने क्यों उठाया उसका कारण भी मैं बता रहा हूँ, क्योंकि कई बार क्या होता है, आयोग ऐसे के <coughs> ऐसे क्वेश्चन कट पेस्ट कर लेता है। आपको क्या करना है पहले समझ लीजिए। पहले तो मैं दिखा दूं, जैसे लिखा है, जब साझेदार की तरफ से फर्म द्वारा वसूली व्यय का भुगतान किया जाता है तो वह नाम होगा वसूली खाते में, साझेदारी के पूंजी खाते में, साझेदारी ऋण खाते में, या इनमें से कोई नहीं। पहले तो देखें कि प्रश्न कहाँ से आया। तो टेक्निकली ये लेखा शास्त्र अलाभकारी संस्थाएं साझेदारी खाता, ठीक है, ये एनसीईआरटी की बुक है 12th की अकाउंटेंसी की। इसमें आपको कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, स्वयं जांचिए लिखा, और सबसे नीचे के पेज पे इनके आंसर शीट लिखी। ये मैंने जो प्रश्न लिया वो ये, जब एक साझेदार की तरफ से फर्म द्वारा वसूली व्यय का भुगतान किया जाता है तो यह व्यय नाम होंगे वसूली खाते में, साझेदारी पूंजी खाते में, साझेदारी ऋण खाते में, इनमें से कोई नहीं। ये क्वेश्चंस आप पूरे यहाँ से देखें और इन क्वेश्चंस के आंसर नीचे चले जाएं, सबसे नीचे, ये सब आसानी से आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पर जाना है आपको और यहाँ से स्वयं जांचिए से ये कॉपी करना है यहाँ पर, इससे आपको जो है वो आंसर जो है वो मिल जाएगा। अब ये तो मैंने बता दिया कि मैंने कहाँ से उठाया और कहाँ मिलेगा आपको। इंग्लिश में करना है तो इंग्लिश के अंदर भी आपको जो है वो यहाँ जाएंगे तो ये क्वेश्चंस आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे हैं। आपकी किस्मत अच्छी रही तो एक दो क्वेश्चन यहीं से उठा लेगा, सेम के सेम नाम बदल के, वो कर ही रहे हैं, आयोग की आदत होती है। एक तो यहाँ से आप ले सकते हैं, ये टेस्ट your understanding यहाँ से उठा लिए। दूसरा, अब मैं वापस जो है वो इसमें आ जाता हूँ। अब टेक्निकली ये तो इसका, जैसे इसका आंसर हो गया साझेदारों के पूंजी खाते से, यानी कहाँ से जो है वो अगर कहा जाए वसूली व्यय का भुगतान करेगा तो उनके जो है वो अगर कहा जाए कैपिटल अकाउंट से जो है वो इसका भुगतान करेगा। लेकिन अब ध्यान से समझिएगा, आंसर तो ये हो गया इसका, आपको ये जो टॉपिक दिख रहे हैं ना ये पूरे के पूरे पता होना चाहिए। जस्ट लाइक वसूली खाता, अब वसूली खाता आपको मालूम होगा, जैसे अगर कहा जाए रियलाइजेशन अकाउंट को अपन समझते हैं क्या होता है वसूली खाता। कोई भी साझेदारी फर्म, कोई भी, अब फर्म को लग रहा है कि अब अपने को व्यवसाय जो है वो बंद करना है, यानी भाई अब हमने को नहीं करना, आवश्यक रूप से हम व्यवसाय को बंद करते हैं और खाते में जो भी चीजें उसको निपटाना चाहते हैं। तो जितनी भी अगर कहा जाए उनके पास जो एसेट्स हैं, परिसंपत्तियां हैं, ठीक है, उनको जो है अगर कहा जाए जो भी यानी जो बैंक्स के अंदर हैं, उनके पास जो कैश है यानी रोकड़ और बैंक में जो भी बैलेंस है वो कह लो, ठीक है, यहाँ पर, और जो उनके खिलाफ जितना भी जिन लोगों को लेना है, यानी जितने भी अगर कहा जाए उनकी लाइबिलिटीज है, उनके दावे हैं, उनके लिए उनको क्या करना पड़ता है, एक अलग से अकाउंट खोलना।
ठीक है, यहाँ पर बैंक में ये एक प्रकार का टेम्परेरी अकाउंट होता है, ये स्थायी अकाउंट नहीं होता, इसको बोलते हैं वसूली खाता। ठीक है, टेक्निकली अगर कहा जाए कि ये जो वसूली खाता की बात कर रहा है, ये एक ऐसा अकाउंट है जिसमें सभी तरह के अगर कहा जाए जो भी उसके एसेट्स हैं, जितनी भी परिसंपत्तियां एसेट्स हैं, जिसमें आपका कैश भी है और बैंक के जो है वो बैंक अतिरिक्त वगैरह जो भी कुछ है अगर कहा जाए, वो सब वहां पर डाल दिया जाता है। और फिर उसके बाद उसकी जो है अगर कहा जाए लाइबिलिटीज वहां से जो है वो देखी जाती है कि कितनी लाइबिलिटीज और उनको कैसे जो है वो निपटाया जाए। जैसे ही वो लाइबिलिटीज उसकी जो है वो अगर कहा जाए खत्म हो जाती हैं, ऑटोमेटिकली ये अकाउंट क्या हो जाता है, बंद कर दिया जाता है। यानी हम सोचें कि ये अकाउंट हमें लंबे समय के लिए चाहिए तो नहीं चाहिए। तो टेक्निकली हमें ये समझ पड़ा कि जब हम एनसीईआरटी को भी फॉलो कर रहे हैं तो थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा अपना कि यार जो वो चार चीजें हैं तो चार में वसूली खाता क्या होगा। हमने कहा साहब टेम्परेरी अकाउंट कब होगा, जब फर्म का विघटन करना है, कब होगा, उससे हम लाइबिलिटीज जो है वो तय करेंगे कैसे क्या क्या देना है अगर कहा जाए। जब पूरी प्रक्रिया खत्म हो जाएगी, लाइबिलिटीज आपने जो भी देना था देनदारियां अदा कर दी, उसके बाद ऑटोमेटिकली अकाउंट क्या कर दोगे आप, बंद कर दोगे। तो टेक्निकली इस तरह के क्वेश्चंस भी आपको जो है वो याद रखना पड़ेंगे, नहीं तो आपको जो है वो दिक्कत आएगी। ये आप जो है वो याद रखिएगा, मतलब मेरा व्यक्तिगत मत है आपके लिए कि आप इससे जो है वो एनसीईआरटी भी पढ़ रहे हैं, ये इसीलिए आज मैंने लेक्चर उसी बेस पे ये बनाया आपके लिए। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी साझेदारी विघटन की विशेषता नहीं है। जब आप साझेदारी को कहीं ना कहीं अगर कहा जाए डिसॉल्व कर रहा है, आपका मन कर रहा है कि आप पार्टनरशिप को डिसॉल्व करना, पार्टनरशिप को डिसॉल्व करना, पार्टनरशिप फर्म को नहीं, तो विशेषता नहीं है। तो पहली जो है अगर कहा जाए कि क्या जो है अगर कहा जाए व्यवसाय का समापन नहीं होता। देखो पार्टनरशिप खत्म हुई है, पार्टनरशिप फर्म में व्यवसाय खत्म हो जाता है। कोई भी पार्टनरशिप फर्म है तो अगर फर्म को आपने डिसॉल्व कर दिया तो वो जो काम कर रही थी फर्म वो खत्म हो जाएगी, लेकिन पार्टनरशिप तो दो लोगों के बीच है ना, अपना ये व्यवसाय चल रहा है, मैं और आप एक व्यवसाय कर रहे हैं और हमने ये तय कर लिया कि यार इसमें हमारी 30 और 40% की भागीदारी रहेगी। अगर हमारी ये पार्टनरशिप खत्म हो जाएगी तब भी ये व्यवसाय तो चलता ही रहेगा ना, तो व्यवसाय का समापन नहीं होता है, ये बिल्कुल सही है। यहाँ पर अगर कहा जाए ये मतलब विशेषता नहीं है पूछ रहा है, ये तो विशेषता है। न्यायालय के हस्तक्षेप की जरूरत नहीं पड़ती। दोनों ने हमने पार्टनरशिप कैसे करी थी, मौखिक करी थी या कागज के ऊपर करी थी, डीड से रजिस्टर्ड कराते तो एक अलग बात थी। तो हमें न्यायालय जाने की जरूरत नहीं। हमने कहा यार आज से, मैंने वही कहा ना कि जो तुम में हम में करार था कि तुम्हें याद ना हो कि याद हो, तो हमारे बीच था खत्म हो गया, न्यायालय के हस्तक्षेप की जरूरत नहीं। तीसरा कि साझेदारों के आर्थिक क्यों होंगे आर्थिक संबंध खत्म, ठीक है, साझेदारी खत्म हुई है। यहाँ पर अगर कहा जाए जो हमने एग्रीमेंट में बुनियादी बात करी थी कि यार इतना इतना हिस्सेदारी होगी, ये खत्म हुई है, उससे हमारे कोई आर्थिक जो संबंध चल रहे थे या जो फर्म मतलब जो अगर कहा जाए जो व्यवसाय चल रहा था वो तो खत्म नहीं हुआ।
साझेदार के आर्थिक संबंध खत्म नहीं होते किसी भी स्थिति। हाँ, ये है कि उनको नए नए तरीके से आप परिभाषित कर सकते हो कि भाई पहले ऐसा था अब ऐसा है ये। हाँ, लेकिन अगर फर्म होती, ये ध्यान रखिएगा ना, ये पार्टनरशिप फर्म होती तो आपके आर्थिक संबंध भी खत्म हो जाते और आपका व्यवसाय भी बंद हो जाता है। ये बड़ा अंतर है पार्टनरशिप फर्म और पार्टनरशिप में। पार्टनरशिप के अंदर कभी भी व्यवसाय खत्म नहीं होता और पार्टनर्स के जो इकोनॉमिकल जो अगर कहा जाए रिलेशंस हैं या जो अगर कहा जाए आर्थिक जो उनकी जो संबंधता है वो खत्म नहीं होती, लेकिन फर्म में ये सब चीजें खत्म है, ये याद रखना, ठीक है। परिसंपत्तियों और दायित्वों का पुनर्मूल्यांकन, ये बिल्कुल सीधी सी बात है। यहाँ पर भाई जो पहले एसेट्स थी, आज आपने क्या क्या लगाया। हमने जो है वो दो दोस्तों ने मिलकर जो है वो एक चाय की दुकान खोली, हमने क्या क्या एसेट्स लगाई, उसने स्टोव लेकर आया, मैंने गंजी लेकर आया, हमने चाय बनाई। अब जब वो व्यवसाय खत्म हो गया, यानी मतलब अगर कहा जाए कि व्यवसाय बोल रहा हमारी वो पार्टनरशिप खत्म हो गई, तो मैंने कहा नहीं यार अब ये स्टोव का पैसा जो है अगर कहा जाए तो मुझे वापस कर दो क्योंकि मैं इसमें 10% के हिस्सेदार हूँ, या ये जो है। तो जो एसेट्स थी, जो हमारी लाइबिलिटीज थी, उनको हम फिर से क्या कर रहे हैं, यानी रीडिफाइन कर रहे हैं। ये तो है रीवैल्यूएट करना, रीडिफाइन करना, ये तो है। तो ये तो होगा, मतलब इसके अंदर हमको दिख रहा है कि जब हम पार्टनरशिप की बात कर रहे हैं, ये ध्यान रखना, मैं बार बार यही की बात बोल रहा हूं, अभी आप पढ़ रहे हो पार्टनरशिप, पार्टनरशिप की बात कर रहे हैं तो ये भी रहेगा, ये भी रहेगा, ये भी रहेगा, ठीक है। यहां पर अगर कहा जाए ये यहां पर केवल और केवल जो है वो अगर कहा जाए ये जो चार दिख रहे हैं, इन चार में से कोई पूछेगा कि विशेषता कौन सी नहीं है, ठीक है, तो विशेषता जो है अगर कहा जाए ये नहीं है, आर्थिक संबंध कभी खत्म नहीं होते, आर्थिक संबंध बने रहते हैं। हाँ, लेकिन अगर यहाँ पे फर्म होता तो फर्म में ये संबंध खत्म हो जाते हैं, फर्म में ये व्यापार का समापन हो जाता फर्म अगर होती तो, ठीक है। बाकी तो चीजें न्यायालय के हस्तक्षेप की जरूरत पड़ती है अगर आप फर्म के तहत करते, क्योंकि फर्म एक जटिल प्रक्रिया के तहत बनती है, उसके लिए कानूनी प्रक्रिया के तहत ही काम करना पड़ेगा, क्योंकि इसके लिए लॉ के तहत काम करना पड़ेगा। इंडियन पार्टनरशिप जो है वो एक्ट 1932 के क्लॉज को जो है वो देखना पड़ेगा, तब तो काम होगा, नहीं तो कैसे होगा। तो ये इस तरह से हमको समझ पड़ता है। अगला है, निम्नलिखित में से किस स्थिति में साझेदारी फर्म का पुनर्गठन नहीं होता। अब पुनर्गठन का मतलब समझ लीजिए, यहाँ पर अगर कहा जाए बेसिक, अगर कहा जाए रिकॉन्स्टिट्यूट करना है हमको, फिर से अगर कहा जाए कि वो जो हमारी फर्म थी उसको रिकॉन्स्टिट्यूट करने की प्रक्रिया जो है वो शुरू करना। क्यों मतलब पहला तो ये है कि आखिर रिकॉन्स्टिट्यूट करने की जो है अगर कहा जाए क्यों जरूरत है, तो सबसे पहला तो यही है कि भाई हमारी जो फर्म है, हमने 8 लोगों ने मिलकर कोई फर्म बनाई इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 के तहत, और हमें लग रहा है कि नहीं इसमें भी 2 लोग हम और लाना चाहते हैं, या एक आदमी को और लाना चाहते हैं, यानी कोई नया हम पार्टनर इसके अंदर लाना चाहते हैं, तो फिर इसको जो है वो रिकॉन्स्टिट्यूट करना पड़ेगा, क्योंकि जब नया पार्टनर आएगा तो निश्चित रूप से उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो बदल जाएगा। 8 के बीच में जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो था वो कहीं ना कहीं 9 के आने पर कुछ ना कुछ तो चेंज होगा, तो हमको इसको री जो है अगर कहा जाए कॉन्स्टिट्यूट करना पड़ेगा पहला। तो मतलब क्यों, पहले तो अभी अपन समझे कि क्यों जो है अगर कहा जाए पुनर्गठन की जरूरत पड़ रही, तो ये पहला कारण तो ये। दूसरा कि पहले जब हमने फर्म बनाई थी, जिस समय हमने बनाई थी, हमने ये तय किया था कि यार हमारा जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो इतना इतना रहेगा। जैसे 4 लोग ने थी तो मैंने क्या बोला था कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो करा उन्होंने 1 क्वार्टर 1 क्वार्टर 1 क्वार्टर, 1/4 1/4 1/4 1/4। अब उनमें एक आदमी इतना काम कर रहा है कि उसके बिना फर्म चल ही नहीं रही। वो हमारे देश के प्रधानमंत्री जी की तरह है कि एक तरफा उन्हीं के नाम से सब चल रहा है। उसने कहा भाई मेरी शेयरिंग जो होगी वो 50% होगी, मोदी के नाम की गारंटी जैसे प्रधानमंत्री जी का रहता है कि उनके फेवर से ही सब कुछ हो रहा है, तो सेम कहानी है कि आप जो है वो अगर कहा जाए जो पावरफुल है, जिसके नाम से चल रहा है, उसकी महत्वता तो स्वीकार करना पड़ेगी। तो लाभ विभाजन अनुपात भी अब क्या करना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा। पहले सपोज मान के चलिए हमारा कोई एक प्रॉफिट शेयरिंग रेशो सपोज मान के चलिए 4:2:1 था। अब हमको ये करना है कि नहीं यार ये 4:2:1 नहीं रहेगा, यहाँ पर अगर कहा जाए ये जो है अगर कहा जाए कि 3:2:1 करना है, तो ये तभी होगा जब हम इसका पुनर्गठन करें, तब भी जो है अगर कहा जाए यहाँ पर रहेगा। अब तीसरा कारण है यहाँ पर अगर कहा जाए, मतलब आपको समझ पड़ गई कि किसी नए जो है अगर साझेदार को प्रवेश करने में इसमें जो है अगर कहा जाए। दूसरा, अगर मान के चलो कोई साझेदार रिटायर हो रहा हो या उसकी मृत्यु हो जाए, दोनों स्थिति, एक आदमी रिटायर हो जाए या मृत्यु हो जाए, दोनों ही स्थिति में हमको प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में कुछ ना कुछ नया बदलाव करना पड़ेगा कहीं ना कहीं। जैसे मान के चलो एक तो सिंपल सी लॉजिक है, अभी 3 लोगों ने फर्म को बनाया 3:2:1 में। अब एक आदमी की या तो इनमें से मृत्यु हो गई या वो सेवानिवृत्त हो गया, अब बचे 2। तो ये 3:2:1 था, इसको इन अब 2 रेशो बने तो 2 के बीच क्या रेशो जाए, 2 के बीच उसका जो अनुपात है वो किसको कितना मिलेगा, तो सीधी सी बात है उसको न्यू डिफाइन करना पड़ेगा, नए तरीके से करना पड़ेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि किसी की मृत्यु हो जाए, हम ये कह सकते हैं कोई सेवानिवृत्त हो जाए, हम ये कह सकते हैं कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बदलने की हमारी इच्छा हो, हम ये कह सकते हैं कि हमको कोई नया आदमी फर्म के अंदर जो है वो लेकर आना हो। इन सब स्थितियों में यहाँ पर अगर कहा जाए हमको उसको रिकॉन्स्टिट्यूट यानी पुनर्गठन की आवश्यकता पड़ेगी। बिना पुनर्गठन के ये प्रक्रिया जो है वो नहीं होगी, ये आप हमेशा ध्यान रखें। पुनर्गठन की जो है अगर कहा जाए जरूरत पड़ेगी, क्योंकि आप सोचिए कि जब नया साझेदार यानी नया पार्टनर फॉर्म में आएगा तो निश्चित रूप से अगर कहा जाए लाभ विभाजन अनुपात भी बदलेगा, निश्चित रूप से उनके बीच का जो त्याग अनुपात है वो भी जो है अगर कहा जाए बदलेगा। मतलब आप सोचोगे एक चीज नहीं बदलाएगी, ठीक है। यहां पर अगर कहा जाए अगर एक नया आदमी आएगा तो अपने साथ जो है वो 25 चीज लाएगा बदलने वाली, और उन 25 चीजों को जो है वो अगर कहा जाए हमको बदलना पड़ेगा। ये आप मतलब अपने दिमाग के अंदर जो है वो जगह बनाए, ठीक है। जैसे अगर कहा जाए कि भाई पूंजी है उसके क्या होगा, परिसंपत्तियों का जो है वो अगर कहा जाए क्या कैसे हम डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, ठीक है, जो ख्याति का मूल्यांकन होगा वो कैसे किया जाएगा, त्याग अनुपात है वो कैसे किया जाएगा, यानी इन सब बातों को देखना पड़ेगा, इनके बिना काम चलेगा नहीं। तो आप समझ गए होंगे कि साझेदार के कर्तव्य बदलने से फर्म को रिकॉन्स्टिट्यूट करने की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन साझेदार की मृत्यु हो जाने पर, साझेदार के सेवानिवृत्त हो जाने पर, नए साझेदार को लाने पर, इन सब केसेस में हमको जरूरत पड़ती है, ये आप याद रखिएगा। मतलब बेसिक सी बात है, इसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन जो है वो आपको बन सकता है। चलिए आ गया समझ में, मतलब बेसिक है, मुझे लगता है कि आपको समझ आज आ गया होगा, कोई दिक्कत आई नहीं होगी। निम्नलिखित में से कौन सा साझेदारी फर्म के अनिवार्य विघटन में शामिल नहीं? अब ये मैंने क्वेश्चन क्यों लिया, ऊपर ही मैंने एक क्वेश्चन कराया था अनिवार्य विघटन, याद करो यहां पर ने देखा था, ये एनसीईआरटी में ही है और सब जगह यही है। आप सोचोगे कि एनसीईआरटी में लिखा है और भी जगह अलग अलग लिखा होगा, तो एक ही बात, शब्द इधर उधर हो सकते हैं, बाकी कोई चीज इधर उधर नहीं हो सकती। तो ये मैंने इसीलिए लिया अनिवार्य विघटन। इन तीन कारणों में जब जब अगर कहा जाए कोई साझेदार दिवालिया हो जाए या सभी साझेदार दिवालिया हो जाए, गैर कानूनी हो जाए, ये अनिवार्य विघटन। इन स्थितियों में जो है अगर कहा जाए अनिवार्य विघटन की जरूरत पड़ेगी, ये याद रखना है, कभी कोई पूछेगा। हाँ, मानसिक संतुलन अगर खो दे तब अनिवार्य, मैं बार बार बोल रहा हूं, दिवालिया होना और मानसिक संतुलन खो देना दोनों अलग अलग बातें हैं। तो यहां पर आपको दिख रहा है कि व्यवसाय अवैध हो जाए, गैर कानूनी हो जाए, ठीक है, यहां पर अगर कहा जाए या फर्म के भागीदारों को छोड़कर सभी दिवालिया हो जाए, इन सब स्थितियों में हम अनिवार्य विघटन कर सकते हैं। लेकिन ठीक है, साझेदार के मानसिक संतुलन खो देने की स्थिति में अनिवार्य विघटन नहीं होगा, फिर वो न्यायालय से आप विघटन करा सकते हो अगर लग रहा है तो। ये एक इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। चलिए अगले की ओर बढ़ते हैं, यहाँ पर देखते हैं अगला क्या क्वेश्चन कहता है। देखिए ये एक क्वेश्चन मैंने लिया न्यूमेरिकल, क्यों लिया ये समझ लीजिए। जितने भी पार्टनरशिप अकाउंट के क्वेश्चन आएंगे उनमें कम से कम 2 से 3 न्यूमेरिकल आने की संभावना है, ये आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। क्यों? सिंपल सी लॉजिक है कि यार आपने पार्टनरशिप फर्म बनाई, अब मान के चलो कोई आदमी रिटायर हो गया, किसी की डेथ हो गई, तो जब जो आदमी रिटायर होगा या जिसकी डेथ होगी उसका जो प्रॉफिट शेयरिंग है वो किसको कैसे जाएगा, ठीक है, मतलब जो प्रॉफिट शेयरिंग है उसकी कैसे जाएगी, उसकी गुडविल कैसे जाएगी, ये सब क्या होगा, इनको रिकॉन्स्टिट्यूट करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा। तो रिकॉन्स्टिट्यूट करने के लिए दो तरह से क्वेश्चन पूछेगा, या तो वो रेशो के रूप में पूछेगा जैसे मैंने प्रश्न लिया, या वो फिगर के रूप में पूछेगा। दोनों में लगभग एक ही जैसा गणित चलेगा। मैं एक क्वेश्चन आपको करके दिखा रहा हूं, जैसे सिंपल सा क्वेश्चन मैंने लिया कि सुनील, देवेंद्र और राजेश एक फर्म में साझेदार है, ठीक है। अब इनके बीच लाभ विभाजन अनुपात यहां पर ये था, है ना, यानी टोटल 3:2:1, यानी कुल वैल्यू हमारे पास कितनी है यहां पर अगर कहा जाए 3 + 2 + 1, ये हमेशा याद रखिए रेशो की वैल्यू ये 6, यानी हमारे पास कुल हिस्से कितने, 6। इन 6 हिस्सों में से 3 हिस्से, यानी यहां पर अगर अपन एक एक को लिख लें, सुनील लिख लें, सुनील के सामने लिख लें 3/6, ये सुनील का हिस्सा है। देवेंद्र लिख लें, देवेंद्र के सामने जो लिख लें 2/6, यानी 6 में से 2 हिस्से, और तीसरा जो है वो राजेश लिख लें, यहाँ अपन राजेश लिख लें। राजेश का हिस्सा कितना है यहाँ पर अगर कहा जाए 1/6। ये मुझे नहीं लगता कि किसी को रटने की जरूरत है। कभी भी रेशो वाला है तो इनको जोड़कर इससे अपन निकाल सकते हैं कि किसका कितना अनुपात है। जैसे सिंपल लॉजिक है कि कोई पूछे भाई सुनील का हिस्सा कितना है, तो आप ये कहोगे 3/6, यानी ये कितना आ गया 1/2, यानी कुल पैसे में आधा पैसा सुनील का लगा हुआ है, 1/2 का मतलब ये हुआ है ना। ये मैंने अभी सॉल्व करके बता दिया। अब प्रश्न में क्या बोल रहा है कि राजेश जो है अगर कहा जाए सुनील, देवेंद्र और राजेश में से देवेंद्र सेवानिवृत्त हो गया, देवेंद्र की डेथ हो गई, जो भी स्थिति हुई, यानी अब उसका रेशियो जो है वो प्रॉफिट शेयरिंग दूसरे को जाना। देवेंद्र का था कितना 2/6, ये देवेंद्र का हिस्सा था। अब इस हिस्से को वो कह रहा है कि आप इन दो पार्टनर को बराबर बराबर बांट, यानी 50-50 इन दोनों को मिले। तो सुनील को कितना मिलेगा यहां पर अगर कहा जाए सुनील, ये अपन ने लिखा सुनील, सुनील को कितना मिलेगा टेक्निकली अगर कहा जाए सुनील के पास जो हिस्सा है वो अभी अभी जैसे अगर कहा जाए कि 2/6 ये जो देवेंद्र का हिस्सा है इसका 1/2 किसको मिलेगा, सुनील को मिलेगा, यानी कितना आ गया आंसर 1/6, ये सुनील को मिल गया 1/6। अब सुनील का कितना हो गया, पहले कितना था सुनील का हिस्सा, पहले था 3/6, उसमें कितना जुड़ गया 1/6, यहाँ पर 6 एलसीएम हो गया, 3 और 1 4 हो गया, यानी अब सुनील का हिस्सा हो गया 4/6, यानी पूरी फॉर्म में सुनील की हिस्सेदारी कितनी हो गई 4/6। दूसरा अगर कहते राजेश, राजेश को भी उतना ही मिलना है, 2/6 जो भाग था देवेंद्र का उसका 1/2 राजेश को मिलना है, यानी राजेश को भी कितना मिलेगा 1/6 ही मिलेगा। लेकिन अब राजेश का हिस्सा कितना होगा, तो यहां अपन लिख लें ये राजेश है, राजेश का अभी हिस्सा कितना था, टेक्निकली अगर अपन कहा ये राजेश है, ये है 1/6। नया कितना मिल गया अगर कहा जाए राजेश को 1/6, यानी ये हो गया 6 और यहाँ हो गया 2/6, यानी राजेश के पास है अब 2/6, ये लिख दिया मैंने आर, और सुनील के पास जो है वो अगर कहा जाए है 4/6, ये हो गया एस। ये इतना अपने दिमाग में रखना, ये दोनों के नए रेशो। अब इन रेशो को आप चाहो तो यहां पर साफ कर दे रहा हूं मैं यहां पर। अब ध्यान से देखो, सुनील का कितना है, यानी सुनील का इसका था 4/6, ठीक है। यहाँ पर अब 4/6 को हम चाहें तो 2 से जो है वो और छोटा कर सकते हैं, आपके ऊपर है कि क्या करना है। और दूसरा अगर कहा जाए कि राजेश का कितना है, राजेश का है टेक्निकली अगर कहा जाए 2/6 यहाँ पर। अब इसको आप चाहो तो काट लो, काटोगे तो क्या होगा आपको तो खुद ही मालूम है कि ये यहीं से अगर काटना चाहें तो ये हो गया 2 दूनी 4, 2 तिया 6, ये 2/3 हो गया। और ये अगर कहा जाए ये हो गया, ये बेसिक अगर कहा जाए इनको, और रेशो को ऊपर नीचे लाओगे तो ये 3 से 3 कट जाएंगे, तो अपने पास क्या आ गया रेशो 2:1, यानी नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशो कितना आ गया 2:1। ये आपको जो है वो याद रखना। बेसिक अगर कहा जाए, ये क्रॉस क्रॉस हो गए ना यहाँ पर, अगर कहा जाए इस तरह से जो है वो, तो टेक्निकली हमें ये समझ पड़ा कि जैसे आपको अब इस तरह का क्वेश्चन कैसे आएंगे, ये तो आंसर हो गया कि नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना हो गया 2:1। अभी क्या समझा, जैसे वो पूछे सुनील मतलब देवेंद्र के रिटायर होने के बाद सुनील की फर्म में कितनी हिस्सेदारी है, सुनील की केवल, तो अभी हमको दिख रहा था कितना था 4/6, यानी इसको अपन यहाँ साफ कर लें, सुनील की हिस्सेदारी थी 4/6, 4/6 को हम क्या कर सकते हैं 2, 2 दूनी 4, 2 तिया 6, यानी 2/3, 2/3 हिस्सेदारी, हर 3 में से 2 हिस्से सुनील के, यहां पर अगर कहा जाए। और जो दूसरा है उसकी जो है हिस्सेदारी अपने को कितनी दिख रही है 2/6, यानी 2 एकम 2, 2 तिया 6, यानी हर 3 में से एक हिस्सा, यानी इनको जोड़ दे तो अपने पास क्या वैल्यू आ जाएगी 1। यहाँ पर इसका क्या मतलब हुआ कि नए प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में कंपनी में जो 1 रुपए है यहाँ पर उसके 3 हिस्से हैं, 2 हिस्सों के ऊपर सुनील मालिक है और एक हिस्से के ऊपर जो है वो राजेश मालिक है। इस तरह से ऐसे कई सारे क्वेश्चंस आपको वहां पर मिलेंगे जिनमें प्रॉफिट शेयरिंग रेशो की बात है। दो तरह के क्वेश्चंस आएंगे, मैं आपको बता दे रहा हूं। पहला, या तो वो आपसे रेशो पूछेगा और दूसरा कि रेशो नहीं होगा तो वो आपको कोई प्राइस दे देगा, कोई भी, जैसे अगर कहा जाए कि जो है वो कीमत आपको दे दी इतनी, जो है अगर कहा जाए उसके आधार पर जो है उसने जो है वो लाभ विभाजन अनुपात या कुछ पूछ लिया। तो इसमें 12-13 पैटर्न के क्वेश्चन हैं, 12-13 तो नहीं करा सकता था अभी, धीरे धीरे करके मैं जब 10 यूनिट के क्वेश्चंस एक साथ लूंगा तो उसमें कराऊंगा इस तरह से। तो आज मैंने आपको ये रफली एक छोटा सा वीडियो इसीलिए बनाया, ये बड़ा नहीं था, कि साझेदारी फर्म या पार्टनरशिप को आप पढ़ तो रहे हैं, लेकिन उसमें दो चीज़ों का प्रयोग कीजिए। एक तो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट, ठीक है, मध्य प्रदेश सोसाइटी एक्ट, दोनों को लिंक करके लेके चलिए। दूसरा एनसीईआरटी की बुक 12th की अकाउंटेंसी की, उसको फॉलो करिए, तो आपको काफ़ी हेल्प हो जाएगी 4-5 क्वेश्चंस में, अच्छी जो अगर कहा जाए। और ऐसे कम से कम 20, 25, 30 जितने भी हों न्यूमेरिकल्स जो है वो तैयार कर लीजिए, तो आपको दिक्कत जो है वो नहीं आएगी। ये मैं मतलब मेरा व्यक्तिगत मत है। और अगर आपको लग रहा हो <coughs> कि आपको मेरी ही जरूरत है, तो एक बहुत ही ज़्यादा हेल्दी test series है। मैं तो कह नहीं रहा हूँ कि आप लें, लेकिन अगर आप लेते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। उसमें इसी तरह के कई हमने क्वेश्चंस लिए हैं, जैसे ये यूनिट है, इसमें ही हमने कम से कम 15 क्वेश्चन लिए हैं सेकंड यूनिट में, और हर क्वेश्चंस के नीचे डिस्क्रिप्शन लगाया है उसका कि क्या प्रश्न का आंसर है और कैसे उसको करना है। बायलैंग्वेल है पूरी, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। जैसे क्वेश्चन दिख रहा है, आंसर भी हमने जो है वो जितने भी डिस्क्रिप्शन लगाए वो बायलैंग्वेल लगवाए। प्लस एक और अच्छी बात है कि उसमें हमने 15 क्लासेस कॉम्प्लीमेंट्री दी हैं, मतलब बच्चों को कि जो 15 क्लासेस हैं वो कॉम्प्लीमेंट्री हैं। आपको ये लग रहा हो कि क्लासेस का नेचर क्या है, कैसे जो है वो पढ़ाई जाएंगी, तो उसमें एक क्लास जो है अगर कहा जाए हमने ओपन छोड़ दी, मतलब सभी लोग जो है वो देख सकते हैं जाकर। आपको अगर ऐप के ऊपर जाना है तो आप ऐप डाउनलोड करिए BR academy, किसी के नीचे आपको लिंक मिलेगी, उस पर जाइए, उसके ऊपर एक क्लास हमने जो है वो फ्री करी है, वो आप वहाँ से वॉच कर सकते हैं कि किस नेचर में पढ़ाया जा रहा है, क्या कंटेंट को पढ़ाने का नेचर अप्रोच क्या है, वो अप्रोच के ऊपर आप काम करेंगे तो उसका लाभ जो है वो आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से ये टॉपिक आप तैयार कीजिए, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको जो है वो दिक्कत नहीं आएगी और समस्या नहीं होगी। और test series लेना है तो ऐप से ले सकते हैं। आपकी सफलता में कहीं ना कहीं जब आप एग्जाम से लिख लेंगे तो निराश नहीं होंगे, आपको लगेगा कि हमने एक हेल्दी test series ली और हेल्दी कंटेंट हमको मिला, और उसमें जो 15 क्लासेस हैं उसमें हमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, NCERT की बुक, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट्स, इन सबको फॉलो करते हुए पढ़ा दूँ। जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो वहाँ से आप देख सकते हैं। चलिए, तो धन्यवाद आप सबको, ईश्वर करे कि सफलता मिले। खूब ईमानदारी से मेहनत करिए और ज़्यादा उलझे हुए क्वेश्चंस पे मत जाइए, सिंपल बुकें फॉलो करिए, जैसे NCERT हुआ, NIOS की बुक्स हुई, इनसे आपको हेल्प हो जाएगी। मेरा जितना मत है मुझे लगता है उतना जहाँ तक समझ पड़ता है। धन्यवाद आप सबको।